नमस्कार दोस्तों इसके हेल्दी आपका स्वागत करता है दोस्तों आपने अपने बच्पन में कहाबत सुनी होगी आम के आम गुठलियों के दाम उस टाइम का मतलब शायद आपके समझ में ना आया हो लेकिन सस्तों यह है कि फलो का राजा आम खाने में जतना स्वादिस्ट होता है उससे ज़्यादा उसकी गुठली आपके लिए किसी रामबन उपाई से कम नहीं है आम खाकर दूद पीने का फायदा आप सभी जानते हैं लेकिन आम के गुठली के जो फायदे हैं वो हमारे सरी के लिए बेहत फायदे मंद होते हैं तो आईए जानते हैं इस गुठली से होने वाले फायदे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वब पैल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले पा सकें आम की गुटली सिर के जुए के लिए बेहत फाइदे मन्द होती है इसके लिए आम के पेड़ की सुखी चाल और आम की गुटली को सुखा कर उसे कूटले और महीन पाउडर बना ले गुटली के पाउडर में नीवु का रस मिला कर सर में लगाएं कुछ ही दिनों में सर के जुए खत मो जाएंगे आम की गुटली का तेल, fatty acid, minerals और vitamin से भर पूर होता है गंजा पंदूर करने के लिए 10 बारा आम की गुटलीयों को सुखा कर पीच ले उस में नारियल का तेल मिला कर पका दे इसको रोज एक महीने तक सर पर लगाएं से ना सिर्फ बालों का छहना कम हो जाएगा बलकि बालों का सफेद होना भी रुख जाएगा आम की गुटली अगर चबा कर खाई जाए तो blood pressure में आराम मिलता है साथ ही गुटली दिल की बिमारियों में भी लाब कायक है गुटली का पाउडर खाने से दिल की बिमारियों से भी लाब मिलता है इसके साथ ही blood का circulation नॉर्मल रहता है आम की गुटली पेट के रोगों के लिए भी लाब कारक होती है गुटली बिलगिरी मिश्री एक समान मात्रा में पीस कर दो चमच खाने से पेट की बिमारियां ठीक हो जाती है साथ ही बाबा सीर के लिए भी फायदे मंधर आम की गुटली का पाउडर ठाच में मिला कर पीने से बाबा सीर के मरीजों को आने वाला खून बन दो जाता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे नई वीडियो में आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके सरूर बताएं वीडियो देखने के लिए आपका फोच बहुत फेलने वाद